दोस्तों इस गर्मी के मौसम में अगर खुद को रिफ्रेश करना चाते हो तो ये वीडियो जरूर देखी नमस्कार दोस्तों स्वागत है आपका नेस्ट कीचन में जहां हम आपके लिए दो रिफ्रेशिंग होममेड समर डिंग की रेसिपीज लेके आए हैं तो चलिए बिना देर के शुरू करते हैं मसाला बटर मिल्क बनाने के लिए सबसे पहले एक पैन में लेंगे एक चुटा चमत जीरा अब उसमें एड़ करेंगे 10-12 काली मेच और इसको कुछ देर के लिए रोस्ट करेंगे अब एक निक्सी जार में ये बुने हुए मसाली को डालेंगे अब उसमें डालेंगे दो कटी हुई हरी मिर्च एक कप दही आदा चुटा चमत काला नमक आदा इंच कटा हुआ अद्रक नमक स्वादा नुसार कुछ बर्फ के टुकडे जरूरत के हिसाब से पानी और इसे मिक्सी जार में अच्छे से पीस लेंगे अब इसको एक बॉल में ट्रांसफर करेंगे अब इसमें एड करेंगे एक बड़ा चम्मच फ्रेश हरा धनिया एक बड़ा चम्मच कटा हुआ कड़ी पत्ता और इसे अच्छे से मिक्स करेंगे अब एक लास में डालेंगे कुछ बर्फ के टुकड़े और तैयार किया हुआ बटर मिल्क डाल देंगे इसको मिंट नीज के साथ गार्मिश करेंगे आपका नैचुरल और रिफ्रेशिंग मसाला बटर मिल्क पीने के लिए तैयार है अंगूर और तर्बूस का जूस बनाने के लिए एक मिक्सी जार में लेंगे एक कप काले अंगूर उसमें डालेंगे एक कप कटा हुआ तर्बूस एक निम्बू का रस एक चोथा ये चमच काला नमा तीन चोटे चमच चेनी दो चोटे चमच मिल्क पाउडर जरूरत के इसाब से पानी दस से बारा पुदिना के पत्ते और इसे मिक्षर में पीस ले ध्यान रखे आपको इसको दरदरा पीसना है ताकि आप इसको जब भी पिए आपको वाटरमेलन की क्रंचिनस की फीलिंग आए अब इसको एक ग्लास में साव करें आपका ग्रेट्स वाटरमेलन जूस पिने के लिए तैयार है उमीद है आपको ये दोनों रेसिपीज अच्छी लगी होगी अगर अच्छी लगी तो इस वीडियो को लाइक ज़रूर कीजे अगर चैनल पे नए हो तो सब्सक्राइब ज़रूर कीजे साथी साथ बेल नोटिफिकेशन को भी दबाईए तो चलिए मिलते हैं एक नए वीडियो में एक नए रेसिपी के साथ तब तब बाई बाई